सबसे पहले हम लोग topics लेते हैं यहां पे हमारा syllabus हम ने आपको बता दिया हम आपको क्या provide करेंगे यह मेने आपको बता दिया आपकी future doubts होंगे तो हम किस-किस तरह के से आप मुसको solve करेंगे यह सबी चीज़े हमने आपको clear कर दिया यह हमारा होने के वाद हम लोग class को अभी च सबसे पहले हम लोग gym को समझते जिम क्या जिम का full form जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है जी बढ़ा में capital में यह small और M capital में जिम मतलब government e-market government का यह market है यहां पर comment का एक market है यह फीजिकल market नहीं है यह e-market है जैसे कि e-commerce website आप लोगों को पता होगा Amazon flip card वगरा यह private sector के लिए यह Remote के लिए संब करते है यह deck यहांपे आप ओर सिर्फ और इहांपे- fellas सेलर हो सकते बायर नहीं हो सकते यह पर आप सिर्फ सेलर हो सकते हैं बायर नहीं हो सकते यहा पर बायर government ही होगा मतलब खरीदने बाला कोई भी चीज जो अब खरीदा जाएगा तो वो सिर्फ गौर्वर्मेंट ही खरीद सकती है आप हम या आप जो लोग गौर्वर्मेंट से नहीं है गौर्मेंट सेक्टर में नहीं है वो लोग यहाँ पे इसको कोई भी चीज खरीद नहीं सकते हैं यहाँ पे ह प्रजेय और आपको पेंट और अपने के रिगार्डिंग जो भी चाहे प्रदॉ'd वह आपने रहे दिखा एक है lord वैस्तर नेलर्जनर जाने की जरुषत नहीं होती यह पर इसा नहीं फेर आप कोई भी प्रोडक्ट जानेंगे तो इसकी कैटेगीरी को जानना बहुत जरूड़ी है जो वह किस कैटेगीरी से बिलोंघ करताई तो यहां पर इसके पर बहुत तो आपका पोड़क्ट किस काटेगरी से बिलॉग करता है यह आपको जालने की जुरुत है सबसे पहले आपको काटेगरी फाइंड आउट करना है जिर्दि आप आपका पोड़क्ट बेच रहे हो जैसे कि यहाँ पर भी हम लोग पिंडाल नेते हैं जाइंड के सर्च करstaw दिया हम अपको कैटेग्री कैसे पाइन की सा रहता है कैटेग्री किसको बोलते है जर्णलि हम लोग्लों नहीं यहाँ पर कैटेगरी कैसे दिखा ई Поэтомуैं यहां पर घ्रेव कहसे दो एसको डाला कि आपको बता दिया जिए हगा पॉइंट्ड का एक अलग के जिसको पर इंडराइब भॉलते हैं उसकी वी सी करता इसलिए उसमें भी आपको बता दिये को यह सर्व मार्किंग पैम न कि यह अग्या है और सुयम पांडा बोलके कनेट हो गया भी कि तो सब्सक्राइब अपना इंट्रोडक्शन दीजिए आप कि स्वेम नारायन पंड़ा पंड़ा सब्सक्राइब कीजिए आप अपने आपको और थोड़ा सा इंट्रोड़क्शन दीजिए आपको कि के में रिमूब कर रहा हूं कि कि ओर के फिर फे के बारे में थे यहां पर अलग अलग आपको एक सजिस्ट भी और गृणि यह आपको नहीं मिल रहा है तो आप किस केटेगरी से आप यहां से देख सकते हैं य migrated यहां पर देख लीज़े आपका पोड़ेट के स्काटेगरी में है आपको पिक्चर बगरा देखे पदा चल सकता है आपको लग रहा है यह आपका अपने पहला काटेगरी को आपने देख लेते हैं तो हमको ऐसे categories पता चलता, इसका rate पता चलता यहाँ पर भी, तो सबसे वेले Amazon पर देखते हैं, इसके साथ इसको compare करेंगे, हम लोग कैसा रहता है, क्योंकि Amazon से हम लोग ज़्यादा familiar है, तो पहले यहाँ के साथ उसको compare करेंगे, तो अपने को समझने में जादा easy होगा, जेम को समझ सकते हैं, तो यह हमारा categories मिलता है, यह भी आपको यहाँ पर brand बताता है, किस brand का यह है, देखिए, यह आपको brand बता दिया, जो कौन से brand में आता है यह product, यह feature space pen है, इनकी rating अच्छी है, वहाँ पर भी आपको rating दिखेगा, क्योंकि यह हम लोग यहाँ पर आजे इसको buy कर रहे हैं, तो हम Amazon पर कौन है, buyer है, तो यहाँ पर आजे buyer को आपका product कैसा दिखेगा, यह आपको यहाँ से पता चलेगा, आप इसके अलग-अलग red, black, yellow, अलग-अलग colors में available हैं, color क्या है, अभी जो product है उसका, यह जो color है, ink color है, इस product के बारे में इसकी dimension है, यह सब जो है इसका, यह इसका specification है, इसको हम लोग बोलते हैं specification, यह catalog हो गया, यह जो आपको picture दिख रहे हैं, images दिख रहे हैं, अलग-अलग videos दिख रहे हैं, साथ में आपको इसके बारे में पता चल रहा है product का, इसको हम लोग इसको catalog बोलते हैं, जहांपे इसका MRP है, आपके price डाले हुए हैं, इसके बारे में हैं, कौन सा brand का pen है, आपके इसके पस stock क इसको हम लोग category बोलते हैं, फिट से में repeat करता हूँ, यह ball pen जिस category से belong करता है, उसको हम लोग category बोलते हैं, जैसे की यह product का category क्या है बाल-point pen, यह आपको याद रखता, बाल-point pen इसका category है, और यह जो images देख रहे हैं, यह MRP देख रहे हैं, यह brand देख रहे हैं, फ्लेयर brand का ह कितना है इसके बारे में इस पॉडट के बारे में यहां पर लिखा हुआ है यह सब जो दिख रहा है आपको यह वाटर बेस्ट है ब्लैक एंड रेड कलर में कुन सा है ब्लैक एंड ब्लू में अवेलेबल है यह बॉल पॉइंट का कितना 0.5 ले लाइन वीड 0.5 का है मॉडल क्या है यह सब को हम लोग क्या बोलता है इसका कैटलॉग बोलते हैं यह क्या है इसका कैटलॉग तो हम इसको जैसे के अमिजन पर दिख रहे थे ऐसे यहां पर भी आपने को दिखता है पिर आते हैं यह पोड़्ट के मतरी यहां पर जो जि यहाँ पर जेन में यहां पर सेलरिटेल सब्सट थरा यह कोन कितने रइट में बेच रहा है याभि सिंगंगल पॉड़्र भी इसलúa आप यह दिखता जा रहा है तो आपने को यहां पर पश्चारता आभ यहां कोसिए यहां पर आपको दिख जाएगा तो टोटल 994 आइटम से हैं टोटल बॉल पॉइंट के पेज नमबर मतलब एक पेज में साइट दस पॉड़क्ट रहते हैं सेकेंड नमबर पेज मुझे बता देगा टोटल कितने पॉड़क्ट होंगे अदर्वाइज लॉग इन क्या तो बॉड़क्ट पेज में बारह हजर 28 टोटल पॉड़क्ट एविलेबल है यह आपको यहां से भी पता चलता है तो हम लोगों ने यहां पर क्या-क्या देखा कैटेगरी को समझा कैटेगरी क्या होता है पॉड़क्ट किसको बोलते हैं और कैटलोग किसको बोलते हैं यह अप आप कोई भी पॉड़क्ट बेच रहें जैसे मुझे बॉल पॉड़क्ट बेच रहा हूं तिसके स्पैसिफिकिशन इसके बारे में क्या-क्या नॉलेज अपने को चाहिए तो यहां पर क्लिक कर दो यह जो स्पैसिफिकिशन लिखा हुआ है यह सब का इन्फोर्मिशन आप मुझेए वे शर्वीश पोड़क्ट यहां पर वर्क नहीं है तो पर सर्विस जो मारकेट में है कि जैसे कि मुझे हमिजन हैं आज हमिजनसे मुझे कार पर्चेस कर सकतू हूं मुझे पक्री करना लाड़ी है मुझे वह पर्चेस करना है क्या Based कर सक्सक्रांन नहीं कर सकते इसके इस सिर्ग भी यह कोई सेलर इसको बेचता रही है जैनिपे कि मार्केड में फूड़क्त नहीं है तो आप उसको वह सकते पर उसको लिस्टिंग कराने के लिए यह हम लोग प्लास में देखेंगे यह चीज़े हैं आप मार्केट में जो मार्केट में अभिलेवल प्रड़क्ट जेम पे वही पॉड़ट को बेच पाएंगे आप यहां पे पहले आपको क्या बनाना पड़ता है प्रोफाइल मैनेज करना पड़ता है और फिर आपको एक कॉज कि पाइसे की पार्टिसिपेट करने के तीन तरीके जेम पे आप अपने पोड़त को आलाग अलग तीन तरीकी से बेच सकते हैं कैसे सबसे पहले आते हैं डारेट पचीस हजा रहें कोई भी आपको कोई भी बायर डारेट परचिस देसको जैसे कि मुझे यहां पे कोई भी परेंपर करना तो मैं इसको एक दूकार्ट करूँंगा यह जो बेच रहा है यह पोड़िट जो पेच रहे है उसको डारेट चला जा जाएगा वह आपको डिरिवरी करतेertas को हम लोग बहुत हैं डारेक्ट उडर यहां पर कोच लेंजेंगे आप जिसको भी उचिस किये उस आप buyer किसी से भी purchase करें तो यहां पे simple हो गया कि 25,000 तक अपने को buyer को कोई भी product बेच रहा है और buyer से मेरी ज़िदी अच्छी भाचान है तो अपना ही product हम उनको basic है without कोई मेहनत नहीं है कोई भी without any मेहनत करके सिव अपने product का मुझे rate डालना है और हम उसको दे देंगे उसका product का link और वो उससे मुझे purchase करके देंगे नहीं है तो आप अपने product का best rate रखो तो automatically कोई buyer को अच्छा लगेगा जोई rate सबसे कम rate का है और product अच्छा है तो कोई भी buyer purchase करेगा और आपको direct order मिल जाए तो यह हो गया direct purchase second purchase का process है अपना L1 purchase L1 में क्या होता है compare करना पड़ता है तीन product को compare करना पड़ता है यसे मुझे pen purchase करना है पर इसकी limit जेंपे पांच लाग है 25,000 से ज्यादा पांच लाग से कम अभी यही pen मुझे बारस हो का मुझे जब 10 pen purchase करना था तो 25,000 से नीचे था पर यह pen मुझे भी 1000 करना है तो एक लाग 20,000 का हो जाएगा पतलब 25,000 से जादा है और एक लाग 5,000,000 से कम है तो ऐसे product को हमको L1 करना पड़ेगा तब हम मुझे इसके साब compare करना पड़ेगा तीन product को अलग brand का और अलग seller का जिसके details हम लोग आगे-आगे सीखेंगे तो हम लोग इसको compare और compare करके कभी भी buyer जो सबसे कम rate में देगा जो सबसे कम rate में देगा उससे ही purchase कर सकता है ऐसा नहीं है आप यहाँ पर रैनॉल्ड का दे रहे हो और मैं कोई अच्छे brand का दे रहा हूं पर मेरा अच्छे brand है तो rate ज़्यादा होगा पर वो उसका order नहीं लेसा जो सबसे कम rate मे देगा, उसको ही direct purchase में order मिलेगा, यह ध्यान ठीक है, यहाँ पर भी L1 purchase में, यहाँ पर भी setting की बात करेंगे, तो यहाँ पर भी काफी setting होती है, आप अपने product को L1 करवा सकते, हम आपको कुछ तरीका बता देंगे, जिसके तुरू से आप L1 कर सकते, पर हाँ, 100% कोई भी product L1 नहीं हो सकता, आपको best rate पता चलेगा, या फिर आपको L1 करने के लिए थूड़ा मेहनद करना पड़ेगा, जो हम लोग buyer के class में देखेंगे, यह हो गया second purchase, थर्ड है PR, जिसको हम लोग बोलते है purchase requisition, जिसकी limit 5 लाग है, इसकी भी limit 5 लाग है, यहाँ पर, buyer, seller को invite कर रहा है, वो seller लोग यहाँ पर, सिर्फ rate को quote करेंगे, उस टाइम पर जो सबसे best rate में quote करेगा, वही आपका, उसी को order मिल जाएगा, इसको बलते है PR, purchase requisition, जिसके बारे में maximum लोगों को पता नहीं है, यह भी एक अच्छा setting का हो सकता, पर यह services में ज्यादा setting हो, तो इसको कैसे करते हैं, हम लोग PR के class में देखेंगे, थर्ड हमारा और एक तरीका है, बीड, जैसे कि मैंने आपको बीड बताया था, बीड अलग अलग तरीके होता है, product का है, services का है, अलग अलग तरीके का बीड है, तो ऐसे आप अलग अलग तरीके से आप अपना बीड को ले सकते, तो बीड में कैसा होता है, दो envelop होते हैं, एक technical, एक finance, technical में जो भी tender में documents बोला जाएगा, उसको ही ये tender मिल जाएगा और वो product को देव आईगा बीड की कोई limit नहीं एक 5 रुपया का भी product बीड हो सकता है और एक 5 कडोर का भी और 500 कडोर का भी product बीड हो सकता है ये अलग-अलग type में purchase है चलो तो हम लोग और आगे जेम के बारे में समझने से पहले हम लोग कुछ query ले सकते हैं रोहन सर्काइक कोई जीज़े 25,000 का single product है रहा multiple product को एक बिल बना सकते हैं नहीं 25,000 का single product है तो आप 25,000 का आपको single order ही मिलेगा ये direct purchase हाँ बीड है तो फिर चलता है अलो अलो बोलिए सर नहीं ऐसे मेरा कारी थी कि जैसे मेरे पास एक पैन है कोई department 25,000 के पैन नहीं खरीद है वो अलग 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 लेना पूरेगा क्योंकि direct purchase में सिंगल ओडर ही जाता है तो बीड में possible इसको बोलेंगे बंच बिड पर डारेट पर्चेस में ये possible नहीं तो है इसके बार आते हैं आप के मैडम आपका इंटरनेट की मैडम का एक है कि बार बार डिस्क्नेट हो रहा है तो थोड़ा इंटरनेट की जिए आपका बायर के सेक्षिन में बीड ऑपन करना नहीं बताएंगे पर आपको लगता है कोई बायर का आपके पास कोई पर आपको लगता है तो आपके पास बायर का आई डी पासवर्ट होना चाहिए और बीड ऑपन के लिए पड़ा हुआ होना चाहिए तो मैं आपको दिखा सकता हो तो मैं आपको एक पर करके दिखा दिखा दूए ठीक है ठीक जब्ला आपकोई वी चीज़ को बहुतली लगाते हैं देखिए जडिये को जडिये हमने बहुत सारे लोग बोलते यह मुझे मैं जे बायर हूं मैं खरिदने चाहता हूं इसको तो मुझे ऐसा पेन चाहिए ऐसा यह बारसो वाला यह जो पेन है यह पेन चाहिए यह मुझे एक हजार पेन चाहिए बारसो का हजार पेन चाहिए तो मैंने इसका एक टेंडर निकाला यह बेड निकाला अभी इसमें हम चाहते हैं कि यह टेंडर पाटिस्पेट करने के लिए आपके पास कुछ काइटरिया हमने डिसाइड के अभी यह पेन जदी वह एक हजार क्वांटि तो कोई भी करेगा और वह मुझे प्रॉपर नहीं दे दिया तो मेरी लिलूपसान है तो मैं आपके इलिजिबल काइट्रिया को चेट करेंगा जो आप इस पेन को देने के लिए आपके पास इतने इमत है क्या तो हम आपको कुछ डॉक्मेंट्स करेंगे जैसे कि आपके पास कास इक्स्पेन्स होना चाहिए यह पेन को पहले बेचा हुया है ऐसा इक्स्पेन्स होना चाहिए यह बायर डिसाइड देगा डिसाइडों में डिसाइड करूंगा मैं पर्चेस करने वाला हो तो मैं डिसाइड करूंगा क्या डॉक्पेंट मैं मांगः मैं आपसे जिकी मांग सकता हूं जो भी मुझे लगेगा उस पॉडट का मैं डिटेल्स मपसे मांग लूपा तो यह हो गया इसको हम बोलते हैं टेक्निकल जहां पर डॉकमेंट्स इसके पॉडट के रिगार्डिंग या इस टेंडर के रिगार्डिंग कोई भी डॉकमेंट्स जो आप चाल हमने डिमांड किया है वो करते हैं इसको बोलते हैं टेक्निकल टेंडर में या गवीड में दो तरीके दो थो होता है इनोप जो होता है कवर दो थे गफाइन करेगा यह पन को आप आपको हजार पेंच चाहिए तो जो सबसे कम रेट में देगा उसको ये टेंडर मिल जाए कि यह किसी को और डाउट से तो बताओ में आलग तरीके से और समझाने की कुछिस करो तो फिर आगे आते हैं और यह हमारा जेम का जिसमें पॉड़क्ट एंड सर्विसें किस तरीकी से पर्चेस होता है क्या होता है है के ट्रहोग क्या होता है कि बेसिक जो इंफोर्मिशन हा वह बता है जदी बेड देखेंगे तो आपको यहां पर लिखता हैं बेड में जाओ वंगों की जाओ तक यहां पर बीड देखते। जो भी आप बिट से तीन अलग अलग तरिका है क्या या कोई भी टेंडर का आप काटीवरी देखना चाहते हैं यह फिर आपके लोकिस जाथे बताओ कोई बीश्टेट कोई कहीं से भिलॉंग करते हैं अपना बताईए पूरिशा है मेनम का बूरिश्वर पूर्दा हिए पूर्दा जोभी मैडम के डिस्टिप में टेंडर निकलेगा याप को यहां पर तांदेर को बढई कहा पुलिस चाहिए यह तो टेंडर भरेंगे उनका एनुवर पांच लाग होना चाहिए जीस कंपणी का आप लोगे जैसे लेनोबो है एच्पी स्थिक्ष जो भी आप कमपणी का दे रहे हो उनका जो टाणोबर लास्ट रीयर्स का बीस लगता होना चाहिए जो कंपनी का पॉडक्ट सप्लाइ कर रहे हैं आपके पास एक साल का पिछला एक्स्प्रेंस होना चाहिए लैप्टॉप बेचने का यह सभी डॉकॉमेंट्स का इन लोगों ने डिमांड किया है और भी कुछ क्या है क्या देखो पास्ट परफॉमें अपनी का प्रड़क्ट दे रहे हो लेनोगा दे रहा हो तो लेनोगा यहां पर देखो लिए पढ़ेंगे तो हम उसके आपको समझाए इसमें और भी क्या-क्या लिखा हुआ इसका क्या क्या मतलब है और किसे करें तो बाइर यहां पर बताया है आपको क्या लैप्टप चाहिए बाइर को 11 जनरेशन का इंटेल का इसेवन का सिप्यूट चाहिए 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 यहां पर उसके कर सकते हैं यह अच्छा बीड़ है दस कौंटिड़ी है वाट इज ओए मतलब ऑर जिनल इकॉप्मेंट मैनिफेक्ट्ट्र जो भी कंपनी अभी लैप्टप जो मैनिफेक्ट्ट्र कर रहा है वह हो गया ओए अप लैप्टप मैनिफेक्ट्र नहीं करते हैं आप किसी से ले हो और आप बेचते हो तो आप होगे रिशेलर आप किसी से ले रहे हो右 मैनिफेक्ट्ट्र से खरीद रहे हो किसी भी ले रहे हो तो आप होगेए रिशेलर हो जो मैनिफेक्ट्ट्र करता है कंपनी लैणवों एचि desert देल ऐसे और भी जो जो कंपनीज आई बीएम एसी जो भी कंपनी मैंने करती है वो लोग हो गए ओए तो यह हो गया हमारा बीड और कोई डिटेल्स है जेम के बारे में या फिर आपके जनरल कोई भी नॉमिनल अभी कोई है तो आप मुझे पहले पूछ सकते हैं पहले के क्ला आप पूछ उप्शन पर आपके हम बताएंगे अभी हम को खाले आपको इंट्रेक्शन की तोर पे बता रहे हैं तो आपके जैसे से हम तॉपिक्स वाइट आपको बताते जाएंगे पहले सब्सक्राइब अब लो बोलिए यह लिवन क्या होता है अभी आप माल लेजिए अभी आपका खुद का कंपणी है यह आप कहीं पर जॉब करते हैं खुद का कंपणी बरबर है आप रिसेंट कोई पर्ट पर्चेस किये कोई वीचीज पर्चेस किये हैं मार्केट से तो आपने किसी एक ने और किसी को मार्केट में और सिंगल किसी को एक को डारेट ओडर दे दिये क्या आप लोग क्या करते हमको कोई भी प्लाइवूड पर्चेस करना है तो हम दो चार लोगों से कोटिशन मंगाते हैं बरबर मुर्ण जो डिक्वार्मेंट है इतने एम का चाहिए वाटर प्रूफ होना चाहिए वगरा वगरा यह रिक्वार्मेंट हम दो चार लोगों से कोटिशन मंगाते हैं और फिर उसमें से जो सबसे कम रेट में देता है हम उनको उसका ओडर देते हैं बराबर है जी साब यहीं आपको यहां पर बायर को प्रेंड करना पड़ेगा जो सबसे बेस्टेट में देगा उनको ओर देना पड़ेगा जी ची ची डारेट पर्चेस क्या हो गया जो 25,000 से नीचे था उसका मतलब यह हो गया आपने डारेट किसी को लिया कोई भी बेंडर को लिया और डारेक्ट लिया उसको बोलता है डारेट पर जिसके लिमिट पच्छी सब्सक्राइब जैसे कि आपको एक पेंट चाहिए पच् कोई प्राब्लम नहीं अपने कुछ है यह वह अर्जेंट बरबर है इसको बोलता है डारेट पर जी गॉवर्मेंट के लिए ऐसा लिमिंट के लिए पच्छी सजार डारेट परचेस के लिए पच्छी सजार से ज्यादा पांच लाग का कम उसको बोलते कंपरी जहां पर इस अश्या आप गॉवर्मेंट के इंपलोई हैं या गॉवर्मेंट के जीशार आप गॉर्मेंट के लिए नहीं है तो बाइर नहीं तो फिर वार्वर्मेंट के लोग ही हो जो गौवर्मेंट चलाती है जो पंपली को पोलिये और कुछ इसे को पॉलें जैसे आप बोले कि टेंडर में जो जिसका प्राइब सबसे कम होता है उसको टेंडर मिलता है उनलोग सबका सबका क्वालिटी क्या सेम होता है जरूरी ने मेडम जो मांगा गया है अभी इसको यह डिमांड किसने अपना इसको देना इतना ही ल precurs दे रहे हो हो यह लेद का ले हो यहां पर इसको बोलता है उसको बोलते हैं P.A.C. Bit, Proprietory Article Certificate, P.A.C. Bit, यहाँ पे P.A.C. लिखा रहेगा, यह टेंडर में दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे P.A.C. लिखा रहेगा, यहाँ पे laptop के बाजू में P.A.C. लिखा रहेगा, उहाँ पे उसी brand का रोही model का product देना, तब वहाँ पे दू उसके specification clear होने जाए, सर अनिल बात करा हूँ, हाँ अच्छा यह मतलब मेरा ट्रेडिंग का बिजनेस है, अच्छा पे बेश सकते हो, अप यहाँ पे पेंगी सकते हो, लेबर भी सप्लाइ कर सकते हो, कुछ सब कर सकते हो, आप राशार भी सकते हो, जी नहीं सेर मतलब मैनुफेक्ट्रिंग नहीं है, खुद का अपना, नहीं चले, आप एजरी सेलर बेश सकते हो, ओके, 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 तैंक्यू, वामसी, तेक्निकल बिड क्या होता है, टेक्निकल बिड जहां पे डॉकुमेंट्स, यह तेक्निकल और फाइनंस, ऐसे यहां पे दो पाट होते है, टेंडर में, टेक्निकल मतलब यह तेंडर में जो भी डॉकुमेंट्स रहेंगे, इस तेंडर के लिए जो डॉकुमेंट्स का पाट रहेगा, जो भी डॉकुमेंट्स का पाट रहेगा, उसको बोलते है टेक्निकल, फाइनंस में क्या रहता है, यह तेंडर को आप कितना में लेना चाते हो, आपका रेट क पार्ट होगा और इसके आपके जो पर करेंगा पर निभेशा करेंगत करेंगा यह है वो जो बताएगा उसको हम तकति एंटर में पर किछी मृचना चाहिए और होग के एक साल म Andrea न चाहिए यह सब आप का के मृच रहे हो तो लाख में पांच लाख में 10 लाख में कडा धी इस टेंडर को कितने में लेना चाहते हूं यह आपका हूं आक प्रोड़क्स कर रहा हूं कर सकता है मतलब स्रेपिकेशन या करकुछ देखो सर यह हिल्फ करना हो गया कि सेकेंड आपको टेंडर पहले स्टेडी करना पड़ेगा टेंडर में क्या पता रहा है पड़ेंडर में जो डॉकुमेंट्स लगेगा वो डॉक्मेंट्स आपके पास स्कून निचेंगा तो जो कंपणी का अपको उनका एनुवल टेनुवर लेना पड़ेगा तीन साल का लास्टी यज्का करते हैं तो नहीं करते तो जो कमपनी आपको कर रहा है उसका पोड़क्ष पहुट बेचों पूर्ड को पूरुयों जैड जड़िंगे आर यह जदी में हैं देखो अभी जो मेरे साथ हुए उसके सबसे मैं आपको बताता हूं देखो कभी भी बाइर से बैक टुब बैक और नहीं लेनेगा कोसिस करो बैक टुब अडर मतलब एक और मिला और सेकेंड और फिस्से मतलों बीच में एक और का टेक है थीकर यह रूल बतरों एश कुछ नहीं कि तीन से ज्यादा और नहीं मिलेगा तीन से ज्यादा मिल सकता है पांच तस भी मिल सकता है पर इससे क्योंगा जमकी नजर में आया जदि आपको ब्लॉक कर दिया तो थिस से आपको कभी भी ओर नहीं लेंगे तो ज्यादा सेफ रहेंगे आप और आपको कभी भी दिक्कत नहीं आए तैंक यू बोलिए नेक्स्ट और किसी को कुछ परी जी सर यह क्यों होता है सर अब जो आप बोले ले सकते हैं इसा क्यों है सर ऐसा किसलिए है कि हुआ हुआ है यहां पर जितने भी लोग क्लास कर रहें सबको पता है जिम एक पूरी की पूरी सेटिंग अगे में तो यही चीजों को कम करने के लिए एसा बनाया गया है बाकी कुछ लिए ताकि ये कम हो है ठीक है है कि वह लिए और कुछ किसी को डाउट्स लुए लुए और थोड़ा क्लियर कर दीचे था लुए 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 कैसा होता है मैडम मार्केट में आपको जेम पे तीन और भी लोग ढूडने पड़ते हैं और उनके साथ उनका compare करवाना पड़ता है यह आपको यह लुए से लेना है तो बायर से आपको तीन compare करना पड़ेगा और तीन में है देखेंगे तो आपको एक समझ में आ जाए और और कुछ डाउट से अलो हां बुलिए रेक्विजिशन एक वार रिपिट कर देंगे प्लिश पर्चेजिशन कैसा होता है बायर माल लीजिए किसी ने डाला है एज एक्जम्पल बायर कभी क्या होता है यह ज्यादा सर्विस होता है तो नहीं हैं कि यह हम डाल देते हैं कि हमने के मेरा पोडक्त को मुझे कितना में घाल दिया जो मुझे सब्सक्राइब करना है तो मैंने अपना रेट नहीं डाला मैं बोला कि मैं बेचता हूं बेचता हूं पर मुझे यह में पॉर्डट के करना है यह सर्विस में अबलेबल न करता है दो यह बायर को पता चलता यह यह जो सेलर यह गों फोटर मुझे बताओ तब आ गा उसको वो सर्विसेस का ओडर मिल जाए इसको बोलते हैं प्राइस प्यार पर्चेस रिक्विजिशन तैंक यू और कुछ किसी को डाउट से तो बताई चली यह हम लोगोंने जेमका fortun देखा जैम परकिख्या क्या का कांश कर सकते हैं और आपके जैम से रिगार्डेंक कुछ कोटी ञडश है तो आगे के। को देखेंगे सब ही यहां पर लगे देखेंगे कि एसे मतलब क्या होता है और और भी यह लूब हम लोग सब चीज़ यहां पर कैटलॉग में यह ट्रेंस क्या है यह सब कि प्रक्लास चालो करेंगे डिविश्ट्रेशन